नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। 243 सदस्यीय bihar vidhan sabha में बहुमत का जादुई आंकड़ा 122 है और चाचा भतीजा इस जादुई आंकड़े तक पहुंचने के लिए आमने सामने हैं, तलवारें खींच रखी है। आमने सामने आने पर एक दूसरे की गर्दन उड़ाने में भी संकोच नहीं करेंगे। बिहार की राजनीति में फिलहाल ऐसा ही माहौल है और कहा जा रहा है कि 12 फरवरी के पहले tejashwi yadav का जेल जाना भी तय है। और cm nitish, जैसा कि आपको पता है कि आज दिल्ली कूच कर रहे हैं और दिल्ली में वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री amit shah और bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष jpnadda से मुलाकात करेंगे। इस मुलाकात का क्या है मायने और 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट में चाचा कैसे पास करेंगे, इस पर हम बात करते हैं। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार संतोष कुमार जी हैं। संतोष जी, क्या कुछ हो रहा है बिहार की सियासत में?
देखिए, बिहार की सियासत अभी चरम पे है। राजनीतिक सियासत सह और मात का खेल दोनों तरफ से चल रहा है। चाचा भत-, चाचा एक तरफ, भतीजा एक तरफ, दोनों तरफ से सह और मात की का खेल चल रहा है। अब देखना है कि 12 तारीख को इस सह और मात में कौन किसे मात देता है। जोर आजमाइश दोनों तरफ से चल रही है। आप देखे होंगे कि congress विधायकों को हैदराबाद ले जाया गया, जदयू के विधायक नेपाल भागे हुए हैं तो पुलिस पकड़ करके ला रही है। जदयू के कुछ विधायक साउथ भ्रमण को गए हुए थे, उन्हें बुलाया गया है। प्रतिदिन जदयू के तरफ से ऑपरेशन विधानसभा अध्यक्ष चल रहा है। इसमें जदयू की कोशिश है कि अपने विधायकों को तो बचाया ही जाए, साथ ही rashtriya janata dal, congress और वाम दल, माले, इन विधायकों को तोड़कर अपने पाले में लाया जाए। इसकी, इसकी मूल वजह यह है कि nitish kumar अभी भी बहुत डरे सहमे हैं। वो देख रहे हैं कि लोकसभा चुनाव है, लोकसभा चुनाव में का लाला सभी विधायकों की इच्छा होती है कि लोकसभा चुनाव लड़ें, सभी विधायकों की इच्छा होती है कि मंत्री बने। और nitish kumar ने तो एक विधायकों के लिए एक मापदंड तय कर दिया है कि भाई सत्ता के लिए तुम कहीं भी जाओ, किसी के साथ जाओ। जब जदयू, जदयू विधायकों का मानना है कि जब हमारे नेता ही मुख्यमंत्री कुर्सी के लिए कहीं भी जा सकते हैं तो हम लोग मंत्री के लिए कहीं क्यों ना जाएं, एमपी बनने के लिए कहीं क्यों ना जाएं। लालू प्रसाद में क्या बुलाई, बुराई है, tejashwi yadav में क्या बुराई है, भाजपा में क्यों बुराई है, हम लोग nitish kumar के साथ क्यों लटके रहे।
तो ये विधायकों ने, nitish kumar से कई विधायकों ने जाकर के बोल भी दिया कि भाई आप तो रहिएगा मुख्यमंत्री, आपके विजय चौधरी हमेशा मंत्री रहेंगे, हमेशा <laughs> अशोके चौधरी मंत्री रहेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को भी मंत्री बनाइए, और नहीं तो लोकसभा का चुनाव लड़ाइए, और नहीं तो भाई हम लोगों को भी ऑफर है। आप गोपाल मंडल ने तो सार्वजनिक रूप से कर कह दिया आकर के, ऑफ द रिकॉर्ड में कई विधायक बता रहे हैं कि हमने बोला है, लेकिन गोपाल मंडल ने तो मीडिया के सामने आके कहा कि हाँ हमको लोकसभा चुनाव लड़ना है, हमने बोल दिया।
हम्म हम्म।
तो ये स्थिति है। तो nitish kumar काफ़ी डरे सहमे हैं और वो चाहते हैं कि 12 तारीख को किसी तरह से उनका बहुमत हासिल हो जाए। अब देखें कि बिहार में उनका जुगाड़ नहीं लग रहा है, राष्ट्रीय जनता दल को तोड़ने में नाकामयाब हो रहे हैं, congress के विधायक अब हैदराबाद चल गए हैं, तो वही अब गुहार लगाने के लिए अब वो दिल्ली पहुंचे हैं कि amit shah के दरबार में, नरेंद्र मोदी जी के दरबार में, नड्डा जी के दरबार में गुहार लगाएंगे कि अब बिहार की डूबती नैया को amit shah और मोदी की जोड़ी ही पार लगाएंगे।
हम्म हम्म।
और दिल्ली में अब जब तक amit shah और नरेंद्र मोदी नहीं लगेंगे, मुझे नहीं लगता है कि बिहार में nitish kumar अपनी सरकार बचा पाएंगे। आप स्थिति आप देख लीजिए भाई, आप राष्ट्रीय जनता दल के कितने विधायक जाएंगे? राष्ट्रीय जनता दल के विधायकों की मतलब एक दो या तीन विधायक जाएंगे, राष्ट्रीय जनता दल के एक दो तीन चार विधायक जाएंगे। लेकिन आप देखिए जनता दल यू के विधायकों की संख्या ज़्यादा है। जनता दल यू की मेन नज़र congress पर थी, लेकिन वो लालू प्रसाद पहले ही भाप गए और विधायकों को हैदराबाद भेज दिया। तो अब हैदराबाद में ऑपरेशन तो amit shah और नरेंद्र मोदी ही कर सकते हैं, नड्डा ही कर सकते हैं, nitish kumar के बूते की बात तो है नहीं। और ज़्यादातर विधायकों की इच्छा है कि लोकसभा चुनाव लड़ें, सभी विधायक चाहते हैं मंत्री बने, तो वो लालच में सब लोग आ सकते हैं।
जी जी जी।
अब जीतन राम मांझी की जी को देख लीजिए आपने, जीतन राम मांझी जी को उन्होंने क्या कहा, जीतन राम मांझी जी ने स्पष्ट कर दिया कि भाई उनको अब जीतन राम मांझी ने कर दिया कि भाई उनको अच्छा मंत्रालय मिलना चाहिए, एक और मंत्री मंत्रालय मिलना चाहिए, नहीं मिलेगा तो हम भाई मेरे पास ऑफर है। तो जीतन राम मांझी अगर पाला बदल देते हैं तो फिर मुश्किल होता है। जीतन राम मांझी अगर पाला बदल लेते हैं, जीतन राम मांझी, तो सरकार के लिए मुसीबत हो सकती है।
जी जी।
जीतन राम मांझी अगर पाला बदल लेते हैं तो चार संख्या इधर आ जाएगी जीतन राम मांझी के पाला बदलते, और बच जाती है मात्र तीन की संख्या अगर पूर्ति है, तो तीन के लिए तो विधायक को पर्याप्त मात्रा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
आप देख लीजिए, आप भाजपा के भी तीन चार विधायक लड़ने को तैयार हैं लोकसभा चुनाव, मंत्री बनने को कई लोग तैयार हैं, जदयू के कई विधायक तैयार हैं। तो जैसे ही जीतन राम मांझी अगर पाला बदलते हैं तो फिर nitish kumar के लिए सरकार बना बचाना मुश्किल हो मुश्किल हो जाएगा। और मुझे लगता है लोग बोल रहे हैं लालू प्रसाद नहीं भी तो तीन चार विधायकों के जुगाड़ में नहीं है, वो पंद्रह से बीस विधायकों के जुगाड़ में लगे हुए हैं भाई, पंद्रह से बीस विधायकों को।
जी जी जी। हम्म हम्म हम्म।
अब amit shah के पास गए हैं कि भाई अगर तेजस्वी को जेल भेज दिया जाए तो लालू ऑपरेशन लालू थम सकता है। तो हो सकता है कि बारह से पहले जिस प्रकार से झारखंड में झारखंड के मुख्यमंत्री को जेल भेजा गया, उसी प्रकार से बिहार में भी Tejashwi yadav को जेल भेजकर ऑपरेशन विधानसभा अध्यक्ष को रोका जा सकता है। इसी के लिए nitish kumar मुझे लगता है कि दिल्ली जा रहे हैं और कुछ भी हो सकता है। बारह तारीख को दोनों तरफ से जोर आजमाइश होगी। अगर amit shah और नरेंद्र मोदी लग जाएंगे तो फिर nitish kumar की सरकार बच जाएगी, और अगर वो नहीं लगते हैं तो फिर सरकार बचाना मुझे लगता है कि मुश्किल होगा।
ए, एक चर्चा ये भी है कि जिस तरह से आपने कहा कि ऑपरेशन लालू को रोकने के लिए amit shah के दरबार में उनके दर पर पहुंचे हैं cm nitish, क्या आपको लगता है कि bjp झारखंड से सबक नहीं ली होगी?
देखिए, झारखंड की बात अलग थी, झारखंड में विधायकों की पर्याप्त संख्या थी झारखंड में, लेकिन बिहार में स्थिति जो है विधायकों की पर्याप्त संख्या नहीं है। मतलब इनके आने के बाद भी, jitanrammanjhi के आने के बाद भी तीन विधायकों की जरूरत पड़ती है। जब तक पाँच सात विधायक इस्तीफा नहीं देंगे तब तक सरकार बनाना मुश्किल होगा, और नहीं तो दस या पंद्रह विधायकों को अलग गुट के रूप में मान्यता अगर विधानसभा अध्यक्ष देते हैं, जिस प्रकार से उदय नारायण चौधरी ने samratchaudhary को अलग गुट के रूप में मान्यता दी थी, जिस प्रकार से महाराष्ट्र में अलग गुट के रूप में मान्यता दी गई, वही फॉर्मूला अगर अपनाकर अलग गुट के रूप में मान्यता दी जाएगी तभी tejashwi yadav सरकार बना सकते हैं। नहीं तो सरकार गिरने के बाद भी सरकार tejashwi yadav को बनाना मुश्किल होगा। लेकिन मुझे लगता है कि ऐसी स्थिति में भाजपा चाहेगी कि राष्ट्रपति शासन लग जाए या विधानसभा भंग करके कार्यकारी मुख्यमंत्री nitish kumar को रखा जाए या फिर मध्यावधि चुनाव की ओर बिहार जा सकता है। तो कई विधायक जदयू के ये डरे हुए हैं कि कहीं nitish kumar मध्यावधि चुनाव की ओर ना चले जाएं, क्योंकि nitish kumar मुडियल आदमी है, वो जब उठेंगे और कुछ भी कर सकते हैं। रात को उठेंगे और सुबह पता चला कि भाजपा के साथ हैं, नेक्स्ट डे पता चला कि जदयू के साथ हैं, और तो वो विधानसभा भंग भी कर सकते हैं। इसलिए विधायकों में, नए विधायकों में खलबली है कि वो चाहते हैं कि नहीं किसी प्रकार से विधानसभा को बचाया जाए, अपना कार्यकाल पूरा किया जाए। भाजपा के लिए भी तो दोनों हाथ में लड्डू है, राष्ट्रपति शासन लग जाता है तो उनकी सरकार हो जाती है, nitish kumar है तो उनकी ही सरकार है, दोनों डिप्टी सीएम को नौ नौ मंत्रालय मिल गया है। तो इसलिए मतलब दोनों हाथ में भाजपा के लड्डू है, nitish kumar है तो भी और वो भी। तो मुझे लगता है कि बहुत ही कठिन घड़ी है बारह तारीख को, दोनों तरफ से जोर आजमाइश होगी और बारह तारीख को ही तय होगा कि पलड़ा किसका भारी है।
पलड़ा किसका भारी है। लेकिन जो ये विधानसभा भंग करने की थ्योरी आपने दी, ये थ्योरी जब जो है महागठबंधन, इंडिया गठबंधन सरकार थी बिहार में, तभी से सामने आ रही थी कि cm nitish कभी भी विधानसभा भंग कर सकते हैं और बिहार मध्यावधि चुनाव की ओर जा सकता है। और खास करके मैंने इंडियन एक्सप्रेस जैसे अखबार ने इस खबर को छापा था। तो क्या सचमुच आपको संतोष जी ऐसा लग रहा कि वो घड़ी आ गई है, या अध्यक्ष जो जिनकी बात आपने की, अध्यक्ष जो मौजूदा rjd के अध्यक्ष हैं, वो बहुत बड़ा खेला कर सकते हैं?
देखिए, देखिए, nitish kumar पहले से लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव कराने के पक्षधर रहे हैं और अभी जो स्थिति है, वर्तमान स्थिति, इसमें nitish kumar को जैसे ही लगेगा कि अब सरकार नहीं बचेगी तो विधानसभा भंग करने की अनुशंसा कर सकते हैं। अभी गवर्नर भाजपा का है, केंद्र में भाजपा की सरकार है और तुरंत गवर्नर मान लेंगे। जैसे ही विधानसभा अध्यक्ष का वोटिंग होगा, फ्लोर टेस्ट पर लगेगा कि अध्यक्ष को नहीं हटा पाएंगे तो nitish kumar उससे पहले जाकर के इस्तीफा दे दे, ये जाकर के विधानसभा भंग करने की अनुशंसा कर सकते हैं। मुझे ये लगता है, आप दो हज़ार वर्ष 2000 में भी यही घटना हुई थी। फ्लोर टेस्ट में जैसे ही nitish kumar को लगा कि अब हमारा अध्यक्ष नहीं जीतेगा, हार जाएंगे, तो जाकर उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। उस समय चूंकि नई विधानसभा का गठन हुआ था और लालू प्रसाद के पास पर्याप्त बहुमत था, आंकड़ा पर्याप्त था, मतलब congress का समर्थन आ गया था, वाम दलों का समर्थन आ गया था, निर्दलीय का समर्थन हो गया था, पर्याप्त समर्थन पत्र उन्होंने उनके पास था, तो इसलिए उन्होंने भंग कर दिया था। लेकिन अभी संख्या बल पर्याप्त लालू प्रसाद के पास नहीं है। अगर अलग गुट के रूप में मान्यता अभी दे करके अध्यक्ष करते हैं तो पर्याप्त संख्या बल होगा और तभी लालू प्रसाद और Tejashwi yadav सरकार बना सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि भारतीय जनता पार्टी Tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनने देगी। वो बिहार में राष्ट्रपति शासन लगाएगी या विधानसभा भंग करके लोकसभा चुनाव के साथ मध्यावधि चुनाव कराएगी।
जी बिल्कुल। तो हम आपसे एक चीज़ और जानना कर चाहेंगे कि हम राजनीतिक बातचीत कर रहे हैं, पॉलिटिकल एनालिसिस कर रहे हैं, लेकिन इसमें हम जनता को भी शामिल करना चाहते हैं कि अगर बिहार मध्यावधि चुनाव की ओर बढ़ा तो क्या बिहार की जनता cm nitish को माफ़ करेगी समय से पहले चुनाव के लिए?
देखिए, जनता, देश बिहार की जनता जो है वो मतलब जनता बहुत ज़्यादा दिन याद नहीं रखती है, भोली वाली जनता है। जनता मतलब एक झूठे आश्वासन पे पागल हो जाती है। आप देखे होंगे एक लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी ने बोल दिया कि काला धन आएगा, पंद्रह लाख रुपया सबके खाते में आया, जनता पागल होकर के नरेंद्र मोदी को वोट दी। उसके बाद सेना के शहीदों के नाम पर मोदी जी ने वोट मांगा, सेना के नाम पर, देशभक्ति के नाम पर पागल हो गई। इसके साथ ही गठबंधन महत्वपूर्ण होता है, एक तो भावनात्मक होता है, उसके बाद गठबंधन। जनता किसी न किसी के साथ जुड़ी हुई है, कुछ लोग लालू प्रसाद के साथ जुटे हुए हैं, तो कुछ नीतीश के साथ जुटे हुए हैं, तो कुछ भाजपा के साथ जुटे हुए हैं, कुछ congress के साथ जुटे हुए हैं, कुछ पप्पू यादव के, छोटा छोटा पैकेट है। तो जो ज़्यादा लोगों का जोड़ संख्या बल जुटा लेता है उसी की बहुमत होती है, उसी के साथ वोट जाता है। तो आप देखते होंगे कि नरेंद्र मोदी, भारतीय जनता पार्टी अड़तीस दलों का गठबंधन, नीतीश जी के जाने के बाद उनचालीस चालीस दलों का गठबंधन हो गया है। तो बोलता है लोग कि मोदी मैजिक है, क्या मोदी मैजिक है जब वो चालीस लोगों को जोड़ कर चल रहे हैं? क्या राम मंदिर का आ, हवा है? कहाँ हवा है?
कहाँ हवा है राम मंदिर का? राम मंदिर का हवा पर रहता तो nitish kumar के सामने amit shah और नरेंद्र मोदी घुटना टेकते। तो ऐसा कोई बात नहीं है, ना मोदी मैजिक है, ना राम मंदिर की हवा है, केवल वोट का है, जोड़ तोड़ की राजनीति है। जिसको ज़्यादा लोगों का गठबंधन होगा उसकी सत्ता होगी, वही चुनाव में जीतेगा।
तो वही चुनाव में जीतेगा जिसके पास बहुमत का आंकड़ा होगा। और हम आपको बता दें कि 12 फरवरी से पहले बिहार में बहुत कुछ खेला होना बाकी है। कहा जा रहा है कि tejashwi yadav 9 तारीख तक गिरफ्तार किए जा सकते हैं और फरियाद लेकर cm nitish मोदी दरबार में पहुंच चुके हैं। तो देखिए आगे आगे होता है क्या, 12 फरवरी को ऊंट किस करवट बैठता है। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और अपना बहुमूल्य सुझाव और विचार जरूर लिखें। धन्यवाद।